घर से मंदिर के लिए निकली दो दिन पूर्व गायब महिला का मिला शव गला काटकर की गई हत्या एस पी ग्रामीन सहित पुलिस बल मौके पर फोरेंसिक जाच्टीन बुलाई गई शव को कबजे में लेकर पुलिस ने पोस्ट मार्टम को भेजा। महिला का का शव नौशहरा रेलवे ओवर ब्रिज के पास रेलवे लाइन किनारे मिला सूचना मिलते ही पुलिस मौक पर पहुँची अग्यात बृद्ध महिला का शव मिला महिला की गला काटकर हत्या की गई है पुलिस द्वारा गायब शंबू नगर की महिला के परिजनों को बुलाया तो महिला की पहचान राधा देवी के रूप में कई गई पुलिस ने फोरेंसिक टीम से जाच कराए इस पी ग्रामी नखलेस नारायन सिंग मौके पर पहुँचे और शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम को भेज दिया मृतक के बेटे का आरोप है उसकी मां के कु कि नाम बरसिंग बरसिंग जी क्या गटना हुई है यह साम को साड़े शार बजे बारह तारीक में निकले गई थी मंदर के लिए वहां से फिर रात को लॉटके नहीं आई उसका अम लोगों ने देता आज आती थी यह सुबह साम मंदर जाती थी कि बाक्ती नहीं आई उसके बाद हमने रात में डूंडा फिर सुबह दिन में भी रूंडा भी नहीं मिली हमने साम को एक जड़ी कराई थाने में जाके तो फिर उना थाने से सूचना मिली यह से नौ-सेरा कि खुलके नीचे आ जाओ ज़र पहचान कर लो तो वहां गई तो प्रवादी के रहने वाली राधा देवी यह परसों डिली सी मंदिर जाने की दिए जैसा कि इंगर वालों को बताना है कि इसे बाद धर पे नहीं आए कल इलों के बारे गोस्ति लिखाई गी आज इनके डेट बाडी मिली है गले पर प्रहार की निसान है इसमें पुरन सिख्टी हुमारी यावरेती सारे साक्षुमा से कफिर किये गए गए है और इसमें पीम के लिए बेजा गिया है और इसमें सा